दोस्तों, आज हम बात करेंगे habbe bukhar के बारे में। इसके क्या फ़ायदे हैं, कैसा आपको लेना है, इसके ingredients क्या है, साइड इफेक्ट क्या है, ये सारी जानकारी जो है आज की इस video में आपको दूंगा। दोस्तों, habbe bukhar जो ये मेडिसिन है ये यूनानी की क्लासिकल मेडिसिन है। देखिए, बहुत सारी यूनानी की कंपनियां जो है इसको बनाती है, जैसे कि हमदर्द हो गई, रेक्स हो गई, सिपजर हो गई आदि, और भी कई सारी कंपनियां जो है इसको बनाती है। तो आप चाहें तो किसी भी कंपनी का ले सकते हो। और देखिए, क्योंकि ये एक unanimedicine है तो आप इसे जो यूनानी मेडिकल स्टोर होते हैं वहां से आप इसे जो है खरीद सकते हो, या दोस्तों आप इसे ऑनलाइन भी मंगा सकते हो। ऑनलाइन खरीदने के लिंक video के डिस्क्रिप्शन पर अवेलेबल है। और ingredients की अगर हम बात करें तो देखिए, इसमें जो है तबसीर है, कनकना है, सते गिलोय है आदि, इस प्रकार से जो है इसमें ingredients शामिल किए गए हैं जिससे ये मेडिसिन है वो बनाई गई है। तो फायदों की अगर हम बात करें तो देखिए, इसके बहुत सारे फायदे हैं। सबसे पहला तो ये बुखार के लिए काफ़ी फायदेमंद है, और जैसा कि इसका नाम भी है habbe bukhar, बुखार यानी fever के ऊपर जो है काफ़ी बढ़िया काम करता है। अब देखिए, बुखार कोई भी हो सकता है, चाहे वो मलेरियल fever हो या बहुत से लोगों को वायरल बुखार होता है या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन का बुखार होता है, किसी भी बुखार में आप इसको ले सकते हैं, आपको फायदा है वो देखने को मिलेगा। अब साथ ही आप इसको सर्दी खांसी जुकाम में भी ले सकते हैं, उसमें फायदा करेगी, क्योंकि देखिए इसको लेने से आपका इम्यूनिटी पावर इंक्रीज होता है। बार बार बुखार आना, सर्दी खांसी जुकाम रहना, हमेशा रहना, जैसे ही मौसम चेंज हुआ आप बीमार से पड़ जाते हैं, तो इसका मतलब होता है कि आपका इम्यूनिटी पावर बहुत कमजोर है। तो ये मेडिसिन आपके immune system को जो है बूस्ट करती है। इसके अलावा ये जो है आपके खून को भी साफ करती है मेडिसिन, blood प्यूरिफाई भी करती है। तो दोस्तों, इस प्रकार से इसके जो है फायदे हैं। तो डोज की अगर हम बात करें तो एक से दो गोली आप दिन में दो बार पानी के साथ है वो ले सकते हैं। दोस्तों देखिए, डिपेंड करता है कि आपकी प्रॉब्लम कैसी है। अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है वो नहीं है तो आप एक गोली सुबह एक गोली शाम को कुछ इस प्रकार भी जो है ले सकते हैं। और अगर प्रॉब्लम ज़्यादा है तो दो गोली सुबह दो गोली शाम को कुछ इस प्रकार भी है वो लिया जा सकता है। देखिए दोस्तों, डोज जो होती है वो हमारी प्रॉब्लम, हमारी बीमारी के अकॉर्डिंग होती है। और अधिक जानकारी के लिए आप डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। इसे मेल फीमेल कोई भी ले सकता है। लेकिन अगर बात करें बच्चों की, तो बच्चों को देने से पहले डॉक्टर से सलाह लें, क्योंकि डिपेंड करता है कि बच्चे की उम्र कितनी है। इसके अलावा जो प्रेग्नेंट वुमेन है वे भी इसे लेने से पहले डॉक्टर से सलाह लें। साइड इफेक्ट की अगर हम बात करें तो इसका ऐसा कुछ भी साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ हेल्थ में इशू लगता है आपको इसे लेने के बाद, तो आप इसे लेना है वो बंद भी कर सकते हैं। और अधिक जानकारी के लिए आप डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। हालांकि इसका ऐसा कोई साइड इफेक्ट नहीं है।
तो दोस्तों, ये थी habbe bukhar के बारे में जानकारी। फिर भी कोई सवाल है आपका, कुछ भी पूछना चाहते हैं आप, तो आप मुझे कमेंट्स के द्वारा भी पूछ सकते हैं। दोस्तों, वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। मेरा नाम है jitesh और आपने इस वीडियो को इतना कीमती समय दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।